दोस्तों, आपका स्वागत है शो टाइम पे, जहां पर हम आपके लिए अमेजिंग सीरीज लाते हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो the vampire diaries the original the legacy series भी देखे PLAYLIST में जाके। और अब शुरू करते हैं टीन वुल्फ सीरीज को, जो नई सीरीज है जो आज से स्टार्ट होने वाली है। तो प्लीज बने रहे साथ में, लाइक करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर नए हैं तो। और अब शुरू करते हैं इस वीडियो को, जहां पर हम टीन वुल्फ का सीजन 1 का एपिसोड 1 2 एक्सप्लेन करेंगे इस वीडियो में। और गाइस, अगर आपको चाहिए और वीडियोस ऐसी तो जरूर लाइक करें। 200 प्लस लाइक्स पे नेक्स्ट एपिसोड अपलोड करूंगा और 100 प्लस कमेंट होने चाहिए। और अब शुरू करते हैं इस किशोर भेड़िया वाले वीडियो को, जो है teen wolf right now. Story शुरू होती है बीकन हिल्स नाम के एक टाउन से, जो कैलिफोर्निया में है। और हम पहले सीन में देख पाते हैं वहां पर बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स जंगल के अंदर जाने लग रहे थे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, जैसे कि वहां पर कोई क्राइम हुआ है। वहीं पर हम अगले सीन में देखते हैं अपने मेन कैरेक्टर स्कॉट को, जो तैयारी करने लग रहा है अगले दिन के मैच की। और वहीं हम देखते हैं उसका दोस्त आके उसे डरा देता है, जो स्टाइल्स था। हम देखते हैं दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त है बचपन से। हम देखते हैं स्टाइल के पास एक नई न्यूज आई थी, क्योंकि उसके फादर एक पुलिस ऑफिसर थे, और वो बताता है अपने दोस्त स्कॉट को कि जंगल में एक हादसा हुआ है और उन्हें किसी की लाश मिला है, बट अब तक उन्हें आधी लाश मिली है, चलो चल के ढूंढते हैं आधी लाश को। और हम देखते हैं ये कहने के बाद दोनों जंगल में जाते हैं और थोड़े संकी किस्म के थे दोनों के दोनों। हम देखते हैं जंगल में चुपचाप जाके ढूंढने लगते हैं और वहां पर हम देखते हैं स्कॉट को, जिसको भागने में परेशानी हो रही है और बार बार इनहेलर लेके भागने लग रहा है, बट स्टाइल उससे ज्यादा आगे निकल जाता है और स्टाइल्स को उसका फादर पकड़ लेता है, जो एक पुलिस ऑफिसर था। हम देखते हैं उसको पकड़ के बैठा लेता है और पूछता है कि स्कॉट भी तुम्हारे साथ में आया क्या, क्योंकि तुम दोनों ऐसे काम मिलकर ही करते हो। बट हम देखते हैं स्टाइल झूठ बोलता है कि वो अकेला आया था और उसका दोस्त स्कॉट उसके साथ में नहीं है। और वही हम देखते हैं स्कॉट जंगल में छुप के सारी बातें सुनता है और वहीं पर अकेला रह जाता है। उस मोमेंट पे स्टाइल का फादर उस स्टाइल्स को गाड़ी में बैठा देता है और उसको कहीं भी जाने के लिए साफ मना करता है और उसको डांटता है, ये सब उसकी कॉल सुनने के लिए और उसके पीछे जंगलों में आने के लिए, क्योंकि जंगल में खतरा भी हो सकता है। और वहीं हम देख पाते हैं उन सबके जाने के बाद स्कॉट अपने आप को अकेला महसूस करता है जंगल के अंदर। और वही हम देखते हैं आगे बढ़ने लगता है और बार बार अपना इनहेलर लेने का ट्राई करता है, क्योंकि उसको अस्थमैटिक प्रॉब्लम थी। हम देखते हैं आगे बढ़ने लगता है और तभी उसके ऊपर बहुत सारे डियर्स का हमला होता है और हम देखते हैं ये सारे डियर उस पे से कूद कूद के जाने लगते हैं अपनी जान बचाते हुए, जैसे कि वहां पर कोई आसपास जंगल में है। और वहीं हम देखते हैं स्कॉट अपना इनहेलर ढूंढने का ट्राई करता है उन सबके जाने के बाद, बट तभी हम देखते हैं उसे वो लाश मिल जाती है ढूंढते हुए और ये देख के वो डरने लगता है उस आधी लाश को देखकर और जमीन पे गिर जाता है। और वहीं हम देखते हैं अंधेरे में से दो आंखें चमकने लग रही थी और ये स्कॉट को भी नजर आता है और वो डर के पीछे भागने लगता है, बट तब तक वो चीज उस पर अटैक करती है और स्कॉट को काट भी लेती है। हम देखते हैं उसको घसीटते हुए ले जाने लगती है, बट स्कॉट अपने आप को बचा के रोड पे भागने लगता है। और हम देखते हैं अपने घाव को देख के डरने लगता है कि जिस तरह किसी चीज ने उसको पूरी तरह से काट लिया हो। और ये देख के स्कॉट डर रहा था और जंगल में अकेला था। और अब हम अगले दिन देखते हैं जहां पर स्कॉट जाकर अपने घाव दिखाता है स्टाइल्स को और बोलता है कि वुल्फ ने काटा है मुझे, बट स्टाइल्स साफ कर देता है कि वुल्फ 60 साल से कैलिफोर्निया में है ही नहीं और शायद वो झूठ बोल रहा है, फिर उसको कोई और मिस्टेक हुई है।
बट तभी हम देखते हैं स्कॉट बोलता है अच्छा तुम्हें ये यकीन नहीं है तो तुम्हें यकीन नहीं होगा कि मैंने उस डेड बॉडी को फाइंड कर लिया था। और ये देख के स्टाइल बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है और बोलता है चलो हम जाके देखेंगे, और ये सबसे ज्यादा एक्साइटिंग न्यूज है। बट हम देखते हैं स्कॉट बोलता है कुछ एक्साइटिंग नहीं है उसके बारे में, उसको देख के मुझे महीनों तक नींद नहीं आने वाली है। और ये सोचते हुए टेंस होने लग रहा था। और वहां पर हम देखते हैं स्टाइल्स को बहुत बड़ा क्रश है एक लीडिया नाम की लड़की पे, जो उसको बिल्कुल भी भाव नहीं डालती है। वही हम देखते हैं स्कॉट क्लास में जाने के बाद बैठता है और उसको थोड़ा अजीब अजीब लगने लगता है और वहां पर वो दूर से एक फोन की घंटी को सुनता है जो क्लास के बाहर बैठी लड़की का था। हम देखते हैं लड़की अपनी माँ से बात कर रही थी और वो सारी कन्वर्सेशन सुन पा रहा था स्कॉट, जहां पर वो लड़की अपना पेन लाना भूल गई है स्कूल में और ये उसका स्कूल का पहला दिन था। हम देखते हैं वो उसकी नई क्लासमेट थी जिसको इंट्रोड्यूस कराते हैं Allison आर्जेंट। हम देखते हैं वो लड़की क्लास में आती है जो उनकी नई क्लासमेट थी, वो पीछे जाके बैठती है स्कॉट के और स्कॉट उसको अपना पेन दे देता है। और ये देख के लड़की पेन तो रख लेती है बट उसे ये नहीं पता चलता कि इसको कैसे पता है कि उसे पेन चाहिए। और वही हम देखते हैं स्कॉट खुद टेंस था कि उसके पास ऐसी कैसी पावर आ सकती है जो इतनी दूर की चीज भी सुन पा रहा है। और अब हम देख पाते हैं Allison जो नई लड़की थी उससे लिडिया दोस्ती करने का ट्राई करती है, जहां पर हम देखते हैं लिडिया हर कोई फेमस या नए से दोस्ती करने का ट्राई करती है। और उसका बॉयफ्रेंड था जैक्सन जो बहुत ही अच्छा स्पोर्ट्स प्लेयर था। हम देखते हैं वो मैच दिखाने के लिए बुलाती है, जहां पर हम देखते हैं स्कॉट भी आ जाता है जिसको हमेशा साइड में बैठा के रखते हैं क्योंकि उसे खेलना कुछ अच्छा आता नहीं है। बट हम देखते हैं पहली बार उसका कोच उसे ट्राई देता है एज अ गोलकीपर और हम देखते हैं पहली बार में इतनी अच्छी परफॉर्मेंस देता है जिससे बाकी सारे प्लेयर जलने लगते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं Allison और लिडिया इंप्रेस हो जाते हैं उससे और ये देख के जैक्सन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। बट हम देखते हैं ये शॉकिंग फैक्ट था दोनों के लिए, जो स्कॉट है और स्टाइल्स है, क्योंकि दोनों खेलने में बहुत बेकार थे और यहाँ पर स्कॉट बहुत अच्छा खेल रहा था। और ये देखे वो खुद भी खुश है और थोड़ा अमेज भी है कि उससे पहले तो उसने कभी इतना अच्छा नहीं खेला था और एक रात में उसके अंदर इतने अच्छे चेंजेस कैसे आ गए हैं। और अब हम देखते हैं स्टाइल और स्कॉट पहले की तरह ही जंगल में जाने लगते हैं उस डेड बॉडी को वापस देखने के लिए, जहां पर हम देखते हैं स्टाइल्स को बता देता है स्कॉट कि उसको क्या क्या चीजें हो रही हैं, वो दूर की सुन पा रहा है, वो छोटी छोटी चीजों को स्मेल कर पा रहा है और तेज आवाजों से उसको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है, जैसे कि एक वुल्फ को होती है। हम देखते हैं ये सारी बताते हुए बातें आगे जाने लगते हैं बट स्टाइल को इतना यकीन नहीं था। और वहां पर हम देखते हैं वो अपना इनहेलर वापस ढूंढने के लिए भी आया था और उस डेड बॉडी को भी। और हम देखते हैं डेड बॉडी तो नहीं मिलती है बट वहां पर एक बंदा खड़ा था जिसका नाम डेरिक है। हम देखते हैं वो देखने के बाद दोनों पीछे हटने लगते हैं और डेरिक साफ कर देता है कि उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी है, इससे दूर रहे तो बेटर है। उसका इनहेलर पकड़ाता है और वहां से चला जाता है। और ये देखने के बाद स्टाइल्स बताता है स्कॉट को कि ये प्रॉपर्टी डेरिक हेल्स की ही है और इसकी फैमिली 11 साल पहले यहीं पर मर गई थी जलकर। और हम देखते हैं स्कॉट को ये सारी बातें याद नहीं थी बट स्टाइल इन सब की पूरी इंफॉर्मेशन रखता है। और फिर हम देख पाते हैं स्कॉट जाता है अपनी पार्ट टाइम जॉब पर, जहां पर वो नॉर्मली वर्क किया करता था एक पेट शॉप पे। तो गाइस हम इंडिया में तो जॉब करते नहीं है, बैठ के खाते हैं और घूमते फिरते हैं स्टूडेंट्स, बट अमेरिका में बच्चे पार्ट टाइम जॉब भी करते हैं जैसे स्कॉट कर रहा था।
हम देखते हैं वो बिल्लियों के पास जाने का ट्राई करता है, बट बिल्लियां उसे डरने लगती हैं, उस पर चिल्लाने लगती हैं और ये देख के वो भाग के बाहर आ जाता है और उसको अजीब लगने लगता है। बट तभी हम देखते हैं वहां पर कोई नॉक करता है और वो बोलता है कि पेट शॉप तो क्लोज है, बट वो खोलता है तो पता चलता है वहां पर Allison थी। हम देखते हैं वो बोलती है कि उसने गलती से टक्कर मार दी अपनी गाड़ी से एक कुत्ते को जिसको लेकर वो आ चुकी है। हम देखते हैं स्कॉट उसे संभालने का ट्राई करता है, बट कुत्ता बहुत बुरी तरह से डरा हुआ था। बट हम देखते हैं स्कॉट की आंखें चमकती है और वो कुत्ता अपने आप शांत हो जाता है। उसको अंदर लेके जाता है, उसको फ्रैक्चर सही करने का ट्राई करता है स्कॉट, क्योंकि उस दुकान पे वो लंबे टाइम से काम कर रहा था। हम देखते हैं वो सही करने के बाद वो Allison को अपनी टी शर्ट दे देता है नई वाली, क्योंकि वो भीग चुकी थी। और ये देखकर हम देखते हैं Allison उसको कुछ कुछ पसंद करने लगी थी। और जाने से पहले हम देखते हैं स्कॉट उसे पूछता है फ्राइडे नाइट पार्टी के लिए, जहां पर वो उसके लिए हाँ कर देती है। और ये देख के स्कॉट बहुत ज्यादा खुश है। घर आने के बाद उसी के बारे में सोचने लगता है और जब उसकी आंख खुलती है सोने के बाद तो अपने आप को जंगलों में पाता है। और ये देख के उसको अजीब सा डर लगने लगता है कि वो जंगलों में कैसे आ गया है। और वहीं पर उसे वही मॉन्स्टर जैसी चीज दिखने लगती है जिसने उस पर रात को अटैक किया था। हम देखते हैं उस मोमेंट पे वो भागने लगता है उसके पीछे, बट वो अपने आप को जंगल में पाता है जो लगभग उसके घर से तीन माइल की दूरी पे थे। हम देखते हो भागते हुए पानी में कूदने लगता है अपनी जान बचाने के लिए। और बाद में जब उसको होश आता है तो उसको लगता है कि वो किसी के पूल में है, मतलब वो हलूसिनेट करने लग रहा है उन सब चीजों को। और ये सब सोच के थोड़ा टेंस होने लगता है और चुपचाप अपने स्कूल चला जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि उसके साथ कोई ना कोई गड़बड़ तो पक्का हो रही है। और वही हम देखते हैं स्कूल में जैक्सन बहुत ज्यादा गुस्सा है स्कॉट पे और उससे पूछने लगता है कि वो क्या खा रहा है, कोई ड्रग व्रग ले रहा है क्या। बट हम देखते हैं स्कॉट साफ कर देता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है और उसको खुद नहीं पता उसके साथ क्या होने लग रहा है। बट हम देखते हैं जैक्सन को उस पर गुस्सा था क्योंकि वो जैक्सन से अच्छा परफॉर्म कर रहा है और यहाँ पर लिडिया भी उनसे इंप्रेस है, तो इस वजह से जैक्सन गुस्से में दिखाई दे रहा था। और वहीं हम देखते हैं स्टाइल बात करने की कोशिश करता है स्कॉट से, जो बहुत ज्यादा जल्दी में था मैच जाने की, जहां पर वो बता देता है कि लाश मिल चुकी है और ऊपर से उस पर बाल मिले हैं वो भी वुल्फ के। और ये सुनने से पहले हम देखते हैं स्कॉट जा चुका था। और यहाँ पर हम देखते हैं स्टाइल टेंस्ड है कि जैसे कि बताया था स्कॉट ने उसको वुल्फ ने काटा है, तो वुल्फ रियल में वहां पर था मतलब। और ये सब सोचते हुए टेंस्ड हो रहा था स्टाइल। बट वहां पर हम देखते हैं स्कॉट को जो अपने मैच पे पूरा ध्यान देता है और देखता है कि Allison उसका मैच देखने आई है तो उसको अच्छा परफॉर्म करना ही होगा, और वैसा वो करता भी है। हम देखते हैं वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्म करता है और ये देख के सब लोग खुश हो जाते हैं, यहाँ तक कि कोच भी उसको फ्रंट लाइन में खिलाने के लिए तैयार था। और ये देख के जैक्सन तो बहुत गुस्से में दिखाई दे रहा है, स्कॉट बहुत ज्यादा खुश है और स्टाइल टेंस में है कि ये सब क्या होने लग रहा है, एक रात में इतना कैसे बदल गया स्कॉट। क्योंकि गाइज ये फैक्ट तो हम सब मानते हैं, दोस्त फेल हो जाए तो दुख होता है, बट अगर दोस्त टॉप मार जाए तो और भी ज्यादा दुख होता है। तो स्टाइल को दुख था कि वो पीछे छूट चुका है और उसका बेस्ट फ्रेंड इतना अच्छा प्लेयर कैसे बन सकता है। और अब हम अगले सीन में देखते हैं स्टाइल्स को जो घर जाने के बाद रिसर्च करता है वेयरवुल्फ के ऊपर, और वहां पर पता लगा लेता है और स्कॉट को आके बताता है कि ये सब वेयरवुल्फ वाले काम है और शायद तू भी फुल मून पे जो आज है टर्न करेगा एक वेयरवुल्फ में। बट हम देखते हैं स्कॉट उसकी एक बात नहीं मानता है और यहाँ पर पार्टी में जाने से मना करता है स्टाइल, क्योंकि आज रात को फुल मून पे वो शायद भेड़िया बन जाए। बट हम देखते हैं उसकी बात ना मानते हुए जाने लगता है, बट स्टाइल उसे रोकने का ट्राई करता है। तो हम देखते हैं उसी की चेयर पटक के मारता है और उसे नोचता है और यहाँ पर हम देखते हैं स्टाइल पे अपना गुस्सा दिखाने लगता है और ये देखिए स्टाइल उसे जाने देता है और वहां पर उसकी चेयर पे तीन मार्क थे जैसे एक वेयरवुल्फ के होते हैं। और ये सोचते हुए टेंस होने लगता है स्टाइल्स को कैसे समझाएगा। और यहाँ पर हम देखते हैं स्कॉट उसकी एक बात मानने को तैयार नहीं है, बस वो मिलना चाहता है Allison से पार्टी में, जो वो करता भी है। बट हम देखते हैं वहां पर उसे डेरेक नजर आता है, जिसको देख के उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है कि डेरेक यहाँ पर क्या कर रहा है पार्टी में। बट हम देखते हैं फुल मून की रात थी, यहाँ पर अब असर होने लगा था स्कॉट के ऊपर और यहाँ पर वो कन्वर्ट हो रहा था वुल्फ में। बट हम देखते हैं उससे पहले उसको बहुत ज्यादा हेड पेन होने लग रहा है और चक्कर से आने लग रहे हैं, हलूसिनेट कर रहा है। और ये देखते हुए भागने लगता है अपने घर की तरफ गाड़ी में, जहां पर वो Allison को अकेला छोड़ के जा चुका था। बट वहां पर हम देखते हैं डेरिक आता है और बोलता है Allison से कि वो स्कॉट का दोस्त है और शायद उसे वो घर छोड़ सकता है। और ये सब देखने के बाद हम देख पाते हैं स्कॉट अपने घर आ चुका था और वो वेयरवुल्फ में ट्रांजिशन करने ही लगता है। बट वहां पर स्टाइल आ जाता है उसकी हेल्प करने के लिए, बट साफ कर देता है स्कॉट की उसको हेल्प की जरूरत नहीं है बल्कि Allison को है, क्योंकि डेरिक पार्टी में ही था। बट हम देखते हैं स्टाइल साफ कर देता है कि डेरिक तो उसे घर छोड़ने गया था और ये सोचते हुए स्टाइल भागने लगता है हेल्प करने के लिए कि किसी तरह वो Allison की जान बचा सके। और यहाँ पर गुस्से में स्कॉट खिड़की से बाहर कूदता है और जंगल की तरफ चला जाता है डेरिक को ढूंढने के लिए और उससे बदला लेने के लिए। अगर उसने Allison को कुछ किया होगा तो आज उसे छोड़ने नहीं वाला है। बट हम देखते हैं जंगल के बीचों बीच पेड़ पे लटका हुआ था Allison का कोट, जिसको देख के गुस्सा तो आता है बट तभी उस पर डेरिक अटैक करता है और उसको वहां से लेकर जाता है और बोलता है यहाँ पर हंटर है, तू पागल हो गया है, यहाँ पर क्यों आया है तू। और ऊपर से Allison की बात ऐसी है कि मैंने उसको कोई हार्म नहीं किया है। और वही हम देखते हैं इस बात पे यकीन नहीं हो रहा था बार बार स्कॉट को, बट वो बोलता है यहाँ से निकलो। और हम देखते हैं वहां पर हंटर अटैक कर देता है और यहाँ पर स्कॉट को एक तीर मारता है। और यह हंटर कोई और नहीं बल्कि Allison का बाप था, जो अपने दोस्तों के साथ आया था हंट करने के लिए वेयरवुल्फ को। हम देखते हैं वहां पर डेरिक आता है, उसकी हेल्प करता है, उसके दोस्तों को मारता वारता है और यहाँ पर स्कॉट की जान बचा के लेकर जाता है और साफ कर देता है कि उसने किसी को नहीं मारा है और वो उसका दुश्मन नहीं है। और वहीं हम देखते हैं स्कॉट उस पर इल्जाम लगाता है उसे वेयरवुल्फ में कन्वर्ट करने का और ये सब गलत चीजें करने का, बट साफ कर देता है डेरिक कि उसने ये सारी चीजें नहीं की हैं और अब हम भाई बन चुके हैं क्योंकि तुम भी वेयरवुल्फ और मैं भी। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है। और यहाँ पर हम देखते हैं स्कॉट को थोड़ा अजीब लगता है कि ये सब कैसे होने लग रहा है, वो कभी नहीं चाहता था एक वेयरवुल्फ बनना। बट हम देखते हैं स्कॉट अब इस बारे में कुछ भी नहीं कर सकता है। और वही हम देखते हैं स्टाइल्स को जो पता करने गया था कि Allison सही है कि नहीं है, और वो बिल्कुल सही थी। और अगले दिन हम देख पाते हैं कि स्कॉट को लेने के लिए स्टाइल्स आता है जंगल में और उसको बैठा के सीधा स्कूल ले जाने की तैयारी करता है। और रास्ते में हम देखते हैं प्लान करते हैं कि कैसे Allison से सॉरी बोले, उसको पार्टी में बीच में छोड़ के चला गया है। और वही हम देखते हैं स्टाइल खुद टेंस था कि उसका दोस्त वेयरवोल्फ बन चुका है तो कहीं कोई गड़बड़ ना हो जाए। और वही हम देखते हैं स्कूल में जाने के बाद Allison से माफी मांगता है, Allison माफ भी कर देती है, बट जाते समय देखता है उसके डैड को और पहचान लेता है कि यही हंटर था जो मुझे मारने का ट्राई कर रहा था, और अब ये देख के डरने लगता है। और यहीं पर यह एपिसोड खत्म होता है। और अब हम आगे देखते हैं। पहले सीन में हम स्कॉट को देख पाते हैं जो बहुत बुरी तरह से डरा हुआ था और स्टाइल को आने के बाद बताता है कि Allison ने तो उसे माफ कर दिया, बट उसके फादर एक हंटर हैं और ये सोचते हुए डरने लगता है क्योंकि उसको तीर मारा था कल। बट हम देखते हैं साफ कर देता है स्टाइल को, उसने तुम्हें नहीं देखा है, तुम अभी भी सेफ हो, थोड़ा बच के रहो। और वही हम देखते हैं वो फील्ड में जाते हैं खेलने के लिए, जहां पर जैक्सन उससे सख्त नफरत करता है और जानबूझ के गिरा देता है। बट हम देखते हैं अब स्कॉट के पास जो वुल्फ पावर है उन वजह से उसको गुस्सा तेज आता है और वो धक्का मार के जैक्सन का कंधा तोड़ देता है। But at the same time जैसे उसको शोल्डर पे लगी है, हम देखते हैं यहाँ पर स्कॉट अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, इस वजह से ट्रांजिशन प्रोसेस शुरू हो रही है उसकी वुल्फ बनने की। और ये देख के उसे स्टाइल वहां से भगाते हुए लेके जाता है चेंजिंग रूम के अंदर, और वहां पर हम देखते हैं स्टाइल पे अटैक कर देता है क्योंकि जब वो वुल्फ होगा तो किसी पे भी अटैक करेगा। और हम देखते हैं डेरेक ये दूर खड़ा सब कुछ देखने लग रहा था और उसे पहले ही गुस्सा आ रहा था स्कॉट के ऊपर। और वही हम देखते हैं स्कॉट को कंट्रोल तो कर लेता है स्टाइल्स, बट वो खुद भी गुस्से में था और डर भी रहा था कि कहीं स्कॉट किसी और को हार्म ना कर दे इस गुस्से की वजह से। और अब हम देखते हैं घर आने के बाद वो स्टाइल से वीडियो कॉल पे बातें करने लग रहा है और स्टाइल बता देता है कि जैक्सन को कुछ ज्यादा ही चोट लग गई है और वो शायद नहीं खेल पाएगा सैटरडे को और शायद तुझे ही खेलना पड़ेगा। और वही हम देखते हैं स्टाइल को लगता है वीडियो कैमरा पे कोई है और मैसेज करके स्कॉट को बताता है कि तेरे पीछे कोई खड़ा है। और हम देखते हैं कोई और नहीं, डेरेक था। हम देखते हैं वीडियो कॉल बंद करता है और सीधा गर्दन पकड़ता है स्कॉट की और बोलता है तू ट्रांजिशन करने वाला था सब लोगों के सामने, हंटर हमें नहीं छोड़ेंगे, कोई भी हमें नहीं छोड़ेगा अगर किसी को पता चला तो। तू सैटरडे को नहीं खेलेगा, अगर तू खेलेगा तेरे में एग्रेशन आएगा और तू हम सबको एक्सपोज कर देगा और मैं इतना बड़ा रिस्क नहीं लूंगा। अगर तू सैटरडे को खेला तो मैं तुझे अपने हाथों से जान से मार दूंगा तुझे, और ये अब तुझे तय करना है खेलना है कि नहीं। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है। और यहाँ पर स्कॉट डर चुका था और वो अपने कोच से जाके बातें करता है अगले दिन कि वो खेल नहीं पाएगा, बट उसका कोच साफ कर देता है कि उसको खेलना तो पड़ेगा ही, वो ऐसे मैच को छोड़ के नहीं जा सकता है और ये उसके स्कूल की इज्जत का सवाल है और ऊपर से स्कॉट के साथ क्या प्रॉब्लम है, कोई गर्लफ्रेंड का इशू है या फिर कोई बॉयफ्रेंड का। बट हम देखते हैं स्कॉट साफ कर देता है कि सिर्फ उसकी गर्लफ्रेंड है और वो लड़कियों में ही इंटरेस्टेड है।
उस पॉइंट पे हम देखते हैं उसका कोच साफ कर देता है कि उसको खेलना पड़ेगा और उसके पास कोई चॉइस नहीं है। और वही हम देखते हैं वो टेंस होते हुए जाने लगता है कि डेरिक उसे जान से मार देगा। और वहीं पर हम देखते हैं उसे मिलती है Allison, जो बोलती है कि उसका मैच देखने के लिए आएगी। और ये सुनकर स्कॉट को लगता है यार अब तो खेलना ही पड़ेगा, Allison जो मैच देखने आने लग रही है। और वहीं पर Allison बताती है मैच के बाद में वो एक डबल डेट पे जाएंगे लिडिया और जैक्सन के साथ में। और ये कहने को वहां से चली जाती है। और यहाँ पर हम देखते हैं बहुत ज्यादा टेंस्ड और सप्रेस दिखाई दे रहा था स्कॉट कि वो कैसे सब कुछ संभालेगा। और अब हम देखते हैं क्लास में जाने के बाद लिडिया क्वेश्चन करने लगती है स्कॉट से कि वो मैच क्यों नहीं खेलने लग रहा है, उसके बॉयफ्रेंड को इंजर्ड भी कर दिया है, अब वो नहीं खेलेगा क्या। बट हम देखते हैं स्कॉट कोई आंसर नहीं देता है। बट लिडिया साफ कर देती है कि उसका बॉयफ्रेंड इंजर्ड होने के बाद भी खेलेगा, वरना वो मेरा बॉयफ्रेंड नहीं है, मैं लूजर्स को डेट नहीं करती हूँ और मेरे बॉयफ्रेंड को जीतना पड़ेगा, तुम टीम में हो या ना हो ये तुम्हारी मर्जी है, अगर तुम टीम में नहीं होगे तो मैं Allison को किसी और के साथ डेट पे लेके जाऊंगी डबल डेट के लिए और तुमको हम रिप्लेस कर देंगे। और ये कहने के बाद चली जाती है। और अब हम देखते हैं स्कॉट Allison को खोना नहीं चाहता है, इसलिए वो मैच खेलने के लिए तैयार होने लगता है, बट कहीं ना कहीं उसे डेरिक से भी डर लग रहा है। और अब क्लास के बाद हम देखते हैं स्टाइल से मिलकर वो पता लगाना चाहता है कि पुलिस क्या बात करने लग रही है वहां पर खड़ी होके। और हम देखते हैं अब स्कॉट अपनी पावर को यूज करते हुए दूर की बातें सुन पाता है और पता लगाता है कि 9:30 के बाद कर्फ्यू है, कोई भी बच्चा बाहर नहीं जाएगा। बट हम देखते हैं ये दोनों प्लान बना रहे थे कि वो किसी तरह हाफ बॉडी को ढूंढ सके जो अब तक नहीं मिली है। और यहाँ पर एक बार स्कॉट ने उसे देखा था। हम देखते हैं सुनने के बाद दोनों प्लान बनाते हैं वहां से जाने का। और वहीं पर हम देखते हैं Allison से मिलता है स्कॉट और पता लगा लेता है कि उसकी जैकेट वापस लौटा दी है और ये कोई और नहीं डेरिक ही होगा पक्का। तभी हम देखते हैं ये सुनने के बाद अब स्कॉट सीधा भागता है जंगलों की तरफ। हम देखते हैं डेरिक के जले हुए घर के पास जाता है और चिल्ला चिल्ला के बोलता है डेरिक मुझे पता है तुम यहीं पर हो, तुम Allison का पीछा छोड़ दो, उसने कुछ नहीं बिगाड़ा है तुम्हारा। बट वहीं पर हम देखते हैं उसकी नजर पड़ती है कि वहां पर कहीं खुदाई होने लग रही है और वहां पर ब्लड भी है। बट हम देखते हैं सामने डेरिक आ जाता है और उसे साफ कर देता है कि वो किसी को हार्म नहीं करना चाहता है, बट वो उसे नहीं खेलने देगा क्योंकि अगर वो खेलेगा तो उसे गुस्सा आएगा और सबके सामने वेयरवुल्फ में टर्न हो जाएगा और अगर ऐसा हुआ तो सबको पता चल जाएगा वेयरवुल्फ के बारे में और हम कोई भी सेफ नहीं रहेंगे इस टाउन के अंदर। और ये कहने के बाद उसे वॉर्न करते हुए वहां से उसका किट फाड़ते हैं खेलने का और वहां से चला जाता है। और हम देखते हैं उसके जाने के बाद हम देखते हैं वो घर जाता है, वापस उसे सही करता है और बुला लेता है अपने दोस्त स्टाइल्स को, जो आने के बाद बता देता है उसे कि उसको ब्लड की स्मेल आई थी, बट उसे पता करना है कि वो ब्लड किसका है। और ये कहने के बाद दोनों प्लान बनाते हैं कि वो मिलकर पता लगाएंगे डेरिक ने इस लड़की को क्यों मारा है। वही हम देखते हैं हॉस्पिटल जाते हैं आधी बॉडी में से स्मेल करने के लिए ब्लड को, जहां पर लिडिया आई हुई थी जैक्सन के लिए। और वहीं हम देखते हैं बाहर रुक जाता है स्टाइल्स और ट्राई करता है उसको फ्लर्ट करने का, बट लिडिया उसे बिल्कुल भाव नहीं देती है। वहीं हम देखते हैं अंदर जा चुका था स्कॉट और स्मेल करता है उस बॉडी में से और पता लगा लेता है कि उसको बाइट किया हुआ है, उस पर नोचने के निशान है एक वेयरवुल्फ जैसे उस आधी बॉडी पे। और ये देखने के बाद भाग के आता है स्टाइल्स को सारी बातें बताता है कि वही बॉडी है और अब उन्हें पता लगाना पड़ेगा कि वो बॉडी आधी कहां पर छुपाई हुई है, शायद उसी होल के अंदर तो नहीं जो वहां पर खुदाई होने लग रही थी। और ये सोचते हुए दोनों जंगल में जाने का प्लान बनाते हैं और बल्कि यहाँ पर कर्फ्यू लगा हुआ है और वो चुपचाप ये झूठ बोल के जाने वाले हैं। और अब हम देखते हैं अगला सीन जहां पर अंधेरी रात में दोनों दोस्त निकल चुके थे जंगल में छुपकर खड़े होकर और हम देखते हैं डेरिक के जाते ही वो जाते हैं पीछे और खुदाई करना स्टार्ट करते हैं, बट उन्हें मिलती है एक वुल्फ की लाश और ये देख के बोलते हैं अरे तो वुल्फ है, तूने तो ह्यूमन ब्लड कहा था ना। और हम देखते हैं इस टाइम पे स्कॉट बहुत ज्यादा टेंस्ड है, बट स्टाइल्स देखता है जो बिल्कुल वुल्फ बेन की तरह था। हम देखते हैं बोलते हैं तो वुल्फ बेन है और ये कहने के बाद साफ कर देता है स्कॉट की उसे कुछ भी नहीं पता है और स्टाइल समझाता है कि ये वुल्फ के लिए एक तरह से पॉइजनस होता है। और हम देखते हैं वो एक रिचुअल सा था जहां पर उस वुल्फ बेन से बंधी हुई रस्सी को खींच के निकालते हैं और जैसे पूरी रस्सी निकल जाती है हम देखते हैं वुल्फ ह्यूमन में बदल जाती है और ये वही आधा कटा हुआ शरीर था जो उन्हें देखने को मिलता है और ये देख के दोनों डर जाते हैं और समझते हैं कि शायद डेरिक ने इसे मारा है। और अब हम देखते हैं अगले दिन पुलिस को उन्होंने बुला लिया था और यहाँ पर उन्होंने डेरिक को अरेस्ट कर लिया है। बट हम देखते हैं चुपचाप जाता है स्टाइल्स उसे पूछने के लिए कि तूने ये सब क्यों किया है, जो लड़की मरी है वो पूरी तरह से वेयरवुल्फ में कन्वर्ट हो सकती थी, शायद इसलिए तूने उसे नहीं मारा है, बट मैं जानता हूँ स्कॉट तो पूरी तरह से हो नहीं पा रहा है तो कोई गड़बड़ है। और हम देखते हैं डेरिक बहुत ज्यादा गुस्सा था इन दोनों पे और शायद अगर छुट के आ जाए तो इन दोनों को ही खत्म कर देगा। बट हम देखते हैं स्टाइल वहां से डरने लगता है और तभी उसका फादर उसे पकड़ता है और बोलता है तुम यहाँ पर क्यों आए थे और तुम्हें कैसे पता चला इन सब के बारे में। और तब बोलता है कि हम उसका इनहेलर लेने आए थे स्कॉट का। और ये कहने के बाद साफ कर देता है उसका फादर कि उसने तो कहा था वो रात को अकेला आया था पहली रात को, बट हम देखते बोलते हैं नहीं मेरे साथ स्कॉट भी था, मैंने झूठ बोला थोड़ा सा बट पूरी तरह से झूठ नहीं था। और ये सुनने का उसका फादर उस पर बहुत गुस्सा था, बट वहां से चुपचाप निकल जाता है स्कॉट के साथ में और रास्ते में उसे बोलने लगता है कि तुम्हें भी पूरी तरह से सीखना पड़ेगा वेयरवुल्फ में कन्वर्ट होना जो तुम हो नहीं पा रहे हो, और बट मुझे टेंशन है तुम अगर फील्ड में अगर एकदम अगर बन गए वेयरवुल्फ तो क्या करेंगे, और यही मुझे डेरिक ने वॉर्न किया है। और ये सब सुन के स्कॉट को पहले ही बहुत गुस्सा आ रहा था और तभी हम देखते हैं उसकी तबीयत सी खराब होने लगती है और पता चलता है गाड़ी के अंदर वुल्फ बेन पहले से रखी हुई थी। ये देख के उसे गुस्सा आता है, स्टाइल उस बैग को बाहर फेंकता है क्योंकि हमको पता चल चुका है कि वुल्फ बेन से उसकी जान खतरे में पड़ सकती है और उसको स्मेल करते ही वेयरवुल्फ को प्रॉब्लम होने लगती है। बट हम देखते हैं स्कॉट तब तक वहां से भाग चुका था और स्टाइल अब टेंस्ड है कि वो कैसे ढूंढ पाएगा अपने दोस्त को, अगर सबके सामने सच आ गया तो शायद लोग उसे मार ना दे। हम देखते हैं स्टाइल इसके ट्रैक को पीछे करते हुए ढूंढने लगता है स्कॉट को, बट हम देखते हैं उसे कहीं नहीं मिलता है। और हम अगले सीन में स्कॉट को देख पाते हैं जब पहुंच चुका था सीधा Allison के घर पे। हम देखते हैं वो छत पे चढ़ के Allison को देखने लगता है और उसकी तरफ बढ़ ही रहा होता है, बट तभी हम देखते हैं वो अपनी मिरर में इमेज देख के डर जाता है कि वो एक वुल्फ है। और हम देखते हैं अपने ह्यूमन फॉर्म में आने लगता है और तभी टकरा जाता है Allison की फादर की गाड़ी से, जिसको देख के Allison उसकी जान बचाने के लिए बाहर आती है और साफ कर देता है स्कॉट की सारी गलती उसकी है, वो गाड़ी के आगे गलती से कूद गया था, उसके फादर की कोई गलती नहीं है। और हम देखते हैं उसके फादर को अब शक होने लगता है कि ये रास्ते में से कहां पर कूद गया था मेरी गाड़ी के आगे। और अब हम देखते हैं स्कॉट साफ कर देता है कि वो सिर्फ हाई कहने के लिए आया था और अब उसे चलना चाहिए यहाँ से, और इस चोट से उसको कुछ नहीं होता है, उसको जाके मैच खेलना है। हम देखते हैं Allison को इनवाइट करता है मैच खेलने के लिए और वो बोलती है हाँ मैं जरूर आके तुम्हारा मैच देखूंगी। और यहाँ पर Allison का डैड बोलता है चलो मैं भी ज्वाइन करता हूँ। और ये सुनने के बाद अब स्कॉट को थोड़ा डर सा लगने लगा था और वापस आके तैयारी करने लगता है और वापस स्टाइल आके उसे रोकता है, बोलता है ऐसा मत कर, मत खेलना, बेटर रहेगा तेरे लिए। बट स्कॉट साफ कर देता है कि उसे खेलना है, उसको कुछ करना है, नॉर्मल लाइफ जीनी है, जरूरी थोड़ा ना सबसे डर के रहेगा। और तभी हम देखते हैं बोलता है स्टाइल ओके भाई तेरी मर्जी है, बट कुछ चीजों की टेंशन और गुस्सा मत करना, जैसे कि डेरेक ने किसी लड़की को मारा है, तू किसी को मॉन्स्टर बन के ना मार दे, Allison तुझे छोड़ के चली जाएगी या Allison का फादर तुझे मार देगा, इन चीजों के बारे में बिल्कुल मत सोचना। और ये सुनने के बाद स्कॉट को गुस्सा आने लगता है और स्टाइल बोलता है ओके ओके मैं तुम्हें याद नहीं दिलाऊंगा इन सब चीजों के बारे में, बट तुम्हें अपने आप को कंट्रोल करके रखना है, मैच कैसा भी हो तुमको अपने गुस्से पे कंट्रोल करना है। और हम देखते हैं अब मैच स्टार्ट हो जाता है जहां पर सारे लोग देखने के लिए आ चुके थे। और अब मैच स्टार्ट होने के बाद हम देखते हैं मैच बहुत ही अच्छा टक्कर में चल रहा है, बट हम देखते हैं स्कॉट सबसे बढ़िया खेलने लग रहा है और वहां पर उसने गुस्से पे भी कुछ टाइम तक तो काबू पा लिया था, बट अब उसका गुस्सा बहुत ज्यादा रेज में आ रहा है और वो आधा वेयरवुल्फ वाली फॉर्म में है, उसकी आंखों का कलर चेंज हो चुका है, उसके दांत बाहर आ चुके हैं और वो कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। बट वो Allison की आवाज सुनता है, कम ऑन स्कॉट तुम कर सकते हो, और अपने आप को शांत करता है, गोल करता है, मैच जीत जाते हैं। बट हम देखते हैं उसके अब नाखून बाहर आने लगे थे, हम देखते हैं अपने गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था और वो जंगलों में भागने लग जाता है। और ये देख के Allison उसको पास आना चाहती है मैच जीतने के बाद, बट उसको दूर भागते हुए जंगलों में देख के थोड़ा गुस्सा होने लगती है कि हर बार वो ऐसा क्यों करता है। और वही हम देखते हैं Allison के डैड को कुछ तो डाउट होने लगता है और शायद अब ससुर के हाथों गोली खाएगा ये। और हम देखते हैं कोई भरोसा नहीं है, बट Allison बहुत ज्यादा टेंस है उसके लिए और उसके पीछे जाने लगती है उसको ढूंढते हुए उसी चेंजिंग रूम में जहां पर इस मोमेंट पे पहुंच चुका है स्कॉट। और अब हम देख पाते हैं कि स्कॉट एक तरह से मॉन्स्टर के रूप में आ चुका है और वो नजर रखने लग रहा था बार बार Allison पे। हम देखते हैं Allison को पता नहीं है और अंदर जाने लगती है, बोलती है स्कॉट तुम यहीं पर हो ना, तुम कैसे हो, तुम्हारी तबीयत तो खराब नहीं है। और हम देखते हैं वो अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश करता है स्कॉट, और जब तक पहुंचती है Allison उस तक वो एकदम शांत हो चुका था। और ये देख के वो बोलता है कि मुझे लाइट की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम होने लगी थी, बट तभी Allison बोलती है कोई नहीं होता है, तुम इतने ज्यादा भाग रहे थे शायद इस वजह से हुआ हो। और हम देखते हैं थोड़ी देर में किस करते हैं और तभी Allison वहां से चली जाती है। बट ये सब बैठ के स्टाइल देखने लग रहा था। और तभी हम देखते हैं स्टाइल एक बैड न्यूज लाया था उसके लिए। पहले तो भाई के लिए खुश था कि उसने बंदी पटा ली है, तीन दिन आई को नहीं हुआ उसके साथ किस भी कर लिया है। बट इशू ये है कि डेरेक छूट चुका है जेल से, क्योंकि जो लाश पे निशान है उसको जानवर ने मारा है और डेरेक तो इंसान है तो वो जेल से छूट चुका है। और ये सोचते हुए अब डरने लगता है स्कॉट सबसे ज्यादा, क्योंकि अब डेरेक मारने के लिए सीधा स्कॉट के पीछे आएगा। और वहीं हम देखते हैं स्टाइल एक और बात बता देता है कि जो लड़की थी वो लोरा हेल्स थी, डेरेक की खुद की सिस्टर। तो शायद डेरेक ने अपनी ही बहन को मारा है, इस वजह से वो किसी को भी मार सकता है और वो अभी खुला घूमने लग रहा है और शायद स्कॉट उसका अगला शिकार है। वही हम देखते हैं लास्ट सीन में, जहां पर अब जैक्सन को बहुत बुरा लगता है। वो टीम का कैप्टन है, वो बहुत बढ़िया खेल रहा था, बट अब पता नहीं क्या हो गया, सब लोग बहुत ज्यादा खुश हैं सिर्फ स्कॉट से। और तभी हम देखते हैं स्कॉट का ग्लव देखने लगता है, जहां पर पांच छेद बने हुए थे उंगलियों के एंड पे, मतलब जो उसके वुल्फ वाले नाखून थे उसके ग्लव से बाहर आए थे और वहां पर निशान कर दिए थे। ये सारी चीजें ऑब्जर्व करने लग रहा था जैक्सन, और शायद उसको अभी शक होने लगा है कि कोई तो गड़बड़ है स्कॉट के साथ में। बट तभी हम देखते हैं मैदान पे डेरिक आ चुका है और वो सीधा जैक्सन की तरफ बढ़ता है और यहीं पर ये एपिसोड खत्म होता है।